नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NMF News पर। मैं हूं आपके साथ रोहित। अब देश उस दिशा में बढ़ रहा है जहां पर एक नई सरकार का गठन होना है, क्योंकि बहुमत किसी को मिला नहीं है। सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हालांकि bjp रही है। bjp को भी 250 सीट नहीं मिली, यानी बहुमत से bjp दूर है। हालांकि bjp के नेतृत्व वाले गठबंधन एनडीए को बहुमत मिला है और दो सौ बानवे सीटें उसके पास हैं। लेकिन इसमें बड़ा पेंच फंस रहा है, क्योंकि दो अहम किरदार अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बना सकते हैं और ये दोनों किरदार हैं चंद्रबाबू Naidu और नीतीश कुमार। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि इन दोनों का हालचाल ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर पर अब bjp को लेते रहना होगा, तभी पांच साल की सरकार चल पाएगी। और इसी कड़ी में एक बड़ी खबर बिहार से है, नीतीश कुमार को लेकर। जी हां, नीतीश कुमार ने एक बैठक की और इस बैठक के तहत यह तय कर लिया है कि समर्थन वो किसको देंगे। सूत्रों के हवाले से खबर ये आ रही है कि जैसे ही परिणाम आए उसके बाद जेडीयू ने एक बैठक की और उसने अब दिल्ली आने का प्लान कर लिया है, जिसके तहत बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली आएंगे और चिट्ठी लेकर भी आ रहे हैं। एक ऐसी चिट्ठी जो इस देश की सरकार तय करेगी, एक ऐसी चिट्ठी जो इस देश के प्रधानमंत्री को तय करेगी। समर्थन किसको देंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। हालांकि केसी त्यागी ने पहले से कह दिया है कि नीतीश कुमार कहीं भी जाने वाले नहीं हैं, वो एनडीए के साथ हैं और एनडीए के साथ ही रहेंगे, यानी bjp को समर्थन करेंगे। लेकिन नीतीश कुमार का इतिहास ऐसा रहा है कि भरोसा नहीं होता है, क्योंकि कब पलटी मार जाए नीतीश बाबू किसी को पता है नहीं। अभी हाल फिलहाल का ही वाकया ले लीजिए, आरजेडी को छोड़कर bjp के साथ फिर किस तरीके से आए थे। हालांकि एक ही वक्त के नेता हैं चंद्रबाबू Naidu, नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और तीनों के बीच कभी ना कभी तकरार जरूर रही। अब ऐसे में तीनों एक साथ कैसे चलेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। चंद्रबाबू Naidu की तरफ से कंफर्मेशन आ चुका है कि वो एनडीए को समर्थन करेंगे और उनकी तरफ से आश्वस्त है bjp भी कि चंद्रबाबू Naidu ने कह दिया है तो वो साथ ही खड़े रहेंगे। लेकिन नीतीश कुमार को लेकर अभी कसमकस वाली स्थिति बनी है। जब तक समर्थन का लेटर मिल नहीं जाता, जब तक नीतीश कुमार संतुष्ट नहीं हो जाते मंत्रालय के बंटने तक, कैबिनेट बनने तक, तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन फिलहाल की खबर यही है कि जेडीयू की बैठक में यह तय कर लिया गया है कि एनडीए को ही समर्थन दिया जाएगा। नीतीश कुमार दिल्ली आ रहे हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से वो मुला-, मुलाकात करेंगे, जेपी नड्डा से उनकी मुलाकात होगी, गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात होगी और इस दौरान वो समर्थन पत्र सौंप देंगे और इसी के साथ देश में नई सरकार बनाने की कवायद भी शुरू हो जाएगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही होंगे, ऐसा अभी तक लग रहा है। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या कुछ राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा और बने रहिएगा हमारे साथ।